क्वेश्चन नंबर 19 में क्या गिवन है? एक juice है जिसमें guava है 85%, बाकी है तुम्हारा sugar. guava को मैं जी लिखता हूँ और sugar को एस लिखता हूँ, ठीक है। guava कितना है ना 85 है। अच्छा, guava 85 है तो बाकी sugar जो है वो कितना होगा ना 15% होगा। ओके, तो ये कौन से रेशियो में है ना, ये होंगे तुम्हारे 5 से काटो seventeen is to three ratio में है। दूसरी तरफ बोला है एक अदर juice है, अनदर juice है, pomegranate है उसमें पी और बाकी रेस्ट उसमें sugar है जो कि 90% है ये, तो 10% sugar होगा। तो ये लोग कौन से रेशियो में है ना नाइन इस टू वन, और इन लोगों को मिलाया जा रहा है थ्री इस टू टू के रेशियो में। अच्छा, इन लोगों को मिलाओगे तुम, पहले तो एक काम करो कि इन लोगों को पहले सेम रेशियो में तो लाओ, सेम क्वांटिटी में तो लाओ। देखो यहाँ पे 17 और 3 कितना है, टोटल 20 है। यहाँ पे 9 और 1 कितना है, 10 है। 10 और 20 को हमको इक्वल करने के लिए क्या करना पड़ेगा, नहीं राइट साइड में मैं यहाँ पे एक 2 मल्टीप्लाई करूँगा, है ना, 2 मल्टीप्लाई करूँगा तो ये वाला जो है हमारा 20 हो जाएगा ये वाला। ओके, तो देखो अब यहाँ पे 2 मल्टीप्लाई किया मैं, कितना हो जाएगा ना एटीन इस टू या टू, और यहाँ पे तो कुछ मल्टीप्लाई करने की ज़रूरत नहीं था मुझे, तो ये था तुम्हारा सेवनटीन इस टू थ्री। अभी तक मामला क्लियर है। अब आगे क्वेश्चन में बोला है कि इसको थ्री इस टू टू रेशियो में मिलाओ। अब मिला सकते हैं क्योंकि यहाँ पर भी 17 और 3 20 है, यहाँ पर भी 18 और 2 20 है। अब इसको 3 और 2 रेशियो में मिलाओ, यहाँ पे मल्टीप्लाई 3, यहाँ पे मल्टीप्लाई बाई 2, तो सेवनटीन थ्री जा कितना हो गया 51, और थ्री थ्री जा हो गया 9, और इधर हो गया एटीन टू जा थर्टी सिक्स एंड टू टू जा फोर। ओके, अब देखो क्या करेंगे। नीचे वाला जो अभी हमारा निकला है जी एस पी एस, देखो यहाँ पे टोटल जी कितना है ना तुम बोलोगे 51, टोटल पी कितना है ना तुम बोलोगे 36, टोटल एस कितना है यहाँ पे है 9 है, यहाँ पे है 4 है, टोटल कितना है 13। और ये टोटल मिक्सचर अभी तुम्हारा कितना हो गया अभी देखो टोटल मिक्सचर ना तुम बोलोगे 51 प्लस 36 प्लस 13 यानी कि 100 हो गया। अच्छा, इन 100 में से sugar कितना है ना 13 है, पूछा है परसेंट में बताओ, 13 sugar है आउट ऑफ 100 परसेंटेज के लिए 100 मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर कितना हो जाएगा ना 13%। Option D is the right answer.
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में क्या गिवन है ना, एक वेट का एक मिक्सचर है दो वेराइटी का, जो कि two is to three ratio में है। Two is to three ratio में ये लोग हैं, ठीक है। तो टोटल कितना है ना, टोटल है दो और तीन पाँच, टोटल मिक्सचर है। तो बोला है the price of mixture is twelve rupee पर के जी। मान लीजिए कि ये जो पाँच है ये पर किलो बारह है, तो पाँच किलो को कितना प्राइस होगा ना, तुम बोलोगे साठ होगा। आगे क्या दिया है, and the price of having lower weight. अच्छा दो और तीन में कम वजन वाला कौन सा लग रहा है ना, दो। तो वो बोला है लोअर वेट जो है वो दस रुपये पर किलो है, तो दो किलो को कितना हो जाएगा ना, तुम बोलोगे बीस। Find the price per kilo of the other variety. देखो टोटल मिक्सचर है साठ रुपये का, बीस रुपये तुम्हारा यहाँ मिल गया, ओके। बाकी ऐसा क्या करोगे ताकि ये जो है मिल के साठ हो जाए ना, तुम बोलोगे बीस में से चालीस मिलाओगे तो साठ हो जाएगा, तो तीन में कितना मल्टीप्लाई करना पड़ेगा ताकि चालीस आएगा ना, तुम बोलोगे चालीस बाई तीन मल्टीप्लाई करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का आंसर कितना, option number E forty by three. Question number twenty one में क्या गिवन है ना, one by fourth of the milk निकाल लिया गया। अच्छा एक पूरा मिल्क जार था उसमें से एक बाई चौथा हिस्सा निकाल लिया गया। मान लो तुम्हारे पास टोटल था चार, एक निकाल लिए तो बचा कितना, रिमेनिंग बचा कितना अभी ना, तुम बोलोगे चार में से एक निकाल लोगे तो तीन बचेगा। और बोला है ये प्रोसेस को टोटल तीन बार रिपीट किया गया है, तो चार था, तीन निकाल लिए और इसको तीन बार रिपीट किया गया है। इसके लिए मैं एक ट्रिक बताया था तुमको, क्या करना है ना, इसका भी क्यूब कर दो, इसका भी क्यूब कर दो, क्यों तीन बार किया गया है, तो कितना हो जाएगा सिक्सटी फोर, ये कितना हो जाएगा ट्वेंटी सेवन। अब बोला क्या है two hundred ninety seven litre of milk is finally left, मतलब बोला है कि रिमेनिंग पार्ट जो बच रहा है यानी कि सत्ताईस जो है, इसी का वैल्यू क्वेश्चन में गिवन है टू हंड्रेड नाइन्टी सेवन। तो पूछा क्या है ना, कैपेसिटी ऑफ container, मतलब टोटल का पूछा है। ट्वेंटी सेवन का वैल्यू है टू नाइन्टी सेवन, सिक्सटी फोर का वैल्यू कितना हो जाएगा ना 704। तो ट्वेंटी वन का आंसर कितना 704, ऑप्शन नंबर डी।